जिस लम्हें का हमें इंतिजार था, वो आ गया है क्या कहा था उस मुस्तफा ने? जब तक चांद सलामत है आस्मान में, पत्थर की कबर में रहेंगे गुनेगार सारे गुनेगार तो वो इनसान है, मेरा गुनेगार और अब ये चांद लहूलुहान होने वाला है बहुत जल तुम सब इस पत्थर की कबर से आजाद हो जाओगे और फिर ढूंड के लाओगे वो तलिसमान जिसमें मेरे नूर निगाह की जान कहद है हाज शेहजादी के शामियाने के काप शुरू होगा और उसी के साथ खबन होंगी मेरी सारी तक्रीफे बुलाइए पुरे बर्वास को आज अली बाबा की जिंदगी का तमाशा बलेगा क्या राम है उसके भाई का? खासिम खासिम इतने में थोड़ी लगती है इतने में थोड़ी लगता है नभी, ये डर्ड इडर्ड इड़ा बोया नभी, जिलकार बोया, बोया, आज तेरी खासिए आज तेरी आज तेरी आज तेरी अगर मुझे खाना पसंद ही होता ना, कबके अपने दाथ निकाल देता है। चारां दाथ गिसने के लिए, देखना, इक दिन इतना गिसने से तुम सब के दाथ गे रहेंगे। मैं कह रहा हूँ, एक दिन पूरे दुनिया से पानी खातम हो रहाएगा ना, तब मुझे आथ करोगे। तो मेरे होनहार बच्चो, सुभा का वक्त तालीम हासिल करने का होता है। तो आज हम सब मिलके हिसाब पढ़ेंगे। ये लडकों का भी समाजी नहीं आता मुझे। पहले दादून, अब तालीम, आज का देन अच्छे बोड़ा नहीं हो सकता। अबुजान! क्या हुआ मर्याम? अबुजान आपको पता है, हमारे काबुल में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी पास खाने को नान तक नहीं है। सोच सकते हैं कि आप ये। हम तो चौक गए थे ये सुनके, क्या हमारे काबुल में लोग भूखे भी सोते हैं। हमसे राने गया हमने जाके क्या दिया शाही खाजान जी से कि आज के बाद काबुल के हर गरीब के गर नान और बिर्यानी पहुंचाई जाए। हम आपके जजबातों की कदर करते हैं शहजादी। आप उनकी फिकर मत कीजिए। हम समहल लेंगे। आये। जानती हैं आप। आपका निकाह होने से पहले चंद मोके बचे हैं हमारे पास। जब हम आपको अपने हाथों से खाना किला सकते हैं। आप याद तो भहत आएंगी हमें। लेकिन आपकी होने वाली शादी से हम खुश बहत हैं। लेकिन हम भेहट डरे हों हैं अभू। अभू आज से पहले आपने आपने हमें इस महल की बार कदम भी नहीं रखने दिया। अब हम आपको कैसे बताए मर्यम कि इस महल से बाहर जाना आपके लिए क्यों महफूस नहीं है। तो बच्चो फर्स करो चाचा जबरूत के पास 25 मुर्गियां थी। कितनी? 25 जिसमें से हर मुर्गी ने 6 इंडे दिया। जिसमें से 16 अंडे फूट गए और 13 अंडे चाचा बहलू लेकर भाग गए तभी अचानक किसी मुर्गी ने साथ अंडे और दिया। जिसमें से दू अंडे और फूट गए तो बताओ चाचा जबरूत के पास कितने अंडे बचे? 120 गलत! सही जवाब है 120 हिसाब हो रहा है कि लतीफा? इतनी हशी क्यों आ रही है? आपने लतीफा बना दिया हिसाब खा आज पर 26 के आगे एक पसीन से मिठ गया बाबा जब आपको शहचादी का श्रमियाना बनाने के बाद बहुत चारी दिनारी मेलेगी तब आप हमारी ले एक हिसाब पढ़ाने ओला मुहालिम रखवा देजेगा क्योंकि अगर आप पढ़ाएंगे तो जो आता है वो भी बूल जाओंगा इमाद इमाद इक्या तरीका हो बाबा से बात करने का सही तो गरा है अलीफी अब हम सब में सबस्याद होशयार कौन है इमाद तो अगर कल को इमाद को कोई अच्छा मॉलिम मिल गया तो क्या पता हमार इमाद शाही खासांची मन जाए तो बाद आरा है माद मिया पैसे आते ही सबसे पहले आपके लिए बड़ी सा मॉलिम ड़ने जाएगा शुक्रिया बाबा और हमारे ने मानते हम पढ़ाई में अच्छा नहीं है तो क्या हमारी ज़रूरते नहीं है मिल जाएगा जो चाहिए वो मिल जाएगा बताओ क्या चाहिए तुम्हे मैं बस जब मांगू जितने मांगू दिनार दे दिया करना बाकी मैं समा लूँगा ठीक है जितनी दिनार चाहिए उतनी दिनार मिल जाएगी मैं गुडगुड़ी सी होने लगी सोच सोच के पजामा भी फाड लिया प्ष। एक दिन क्यों रोज मिलेगा सुभा शाम लजीज खाना मिलेगा खजूर भी खजूर का पूरा का पूरा पेड़ मिलेगा मेरी गुले गुल्रेज मेरे बहादूर बच्चों हमीशे एक बात याद रखना जब तक हम सब सात हैं सब मुष्टे में खाथ रहे बंदमा डंडम बंबं हम हिश्वले हमने बंदमा डंडम बंबं सात रेंगे अटम हम यह शहजादी का शामयाना हम सब के हर खाफ पूरे करेगा बात है मेरा आपको महल से हमने कभी भार नहीं जाने दिया आपकी भलाई के लिए कैसे भलाई अब्बू? हम भी पूरा काबूल घुमना चाहते हैं काबूल के आम तो पूरी दुनिया घुमना चाहते हैं अपनी आवाम से मिलना, उनसे बातें करना अब्बू आपने कभी महल से बाहर तो जाने नहीं दिया अब आप अचानक से चाहते हैं कि हम निकाह करके हेरत चले जाए क्यों अब्बू? मत भेजिये ना हमें चाहे कुछ भी हो जाए आप शहजादी को दुनिया से महफूज रखिएगा महल के बाहर किसी को इन्म तक ना हो कि शहजादी दिखती कैसी है चले अबू क्या चुपाते आए हम से हम सब अपना हिसाब लेने आया अली मेरे ढाई सो दिनार वापिस कर अली मेरे सवासाओ मेरी एक्यासी दिनार और चार बगरी लेके गया ता तू चाचा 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 ताया सब का हिसाब करेगा यहली बाबा शहजादी के शामियाने का खेका मिला है मुझे पेशगी मिलते यू धारी चुका दूँगा यू किना है? आपका कितना है? दाइसो दिनार. तीनसो लेकर जाना और आपका कितना है? सवासाओ देड़ सो दूँगा और कितना था? एक्यासी. एक्यासी हाँ, सा लेकर जाना और साथ में पांच बक्रियां हम जब भी आपसे ये सवाल पूछते आप अप यो ही परेशान हो जाते हैं अच्छा परेशान मत हुए माफ कर दीजी हमें, हम फिर से नहीं पूछेंगे अब जो बीत गया है उसके बारे में मत सोचे जो आने वाला है उसके बारे में सोचे अपने शेहदादे के बारे में हमें कुछ नहीं सुनना आँंके बारे में सुनना भी है और कह भी रही है के नहीं सुनना है ठीक है जितना यहां की आवाम हम से प्यार करती है उससे कही ज़्यादा हमने सुना है वहां की आवाम आपके शेहदादे से महबबत करती है जहां चलते हैं दूआ सलाम में हाथ उठते हैं पीर फकीरों के कदम चुमती आवाम में जिस गली से गुजरते हैं देखने वालों के सर और सीना फक्र और महबबत से फूल उठते हैं लोग कहते हैं की यही मौबत कमाई है उन्होंने बाबा यो कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ ने कुछ ने वा तुम जाओ मैं देखता हूँ जाओ तो ये है वो खुशामदीद, अली बाबा, तुम्हारा खेर मगतम है बाई जानिए, चल क्या रहा है, क्या किया है, मैंने कुछ तो बताईए वही तो, वही तो हम जानना चाहते हैं, कि तुमने जुन्दगी में ऐसा क्या किया है, कि तुम्हे शहजादी के शामियाना बनाने का ठेका मिल गया। ओ, तो जलन खीच कर लाई हैं आप मुद्धीत लोगों अपने महल से बाहर। हाँ क्या भाईजिन, शक्ता तो पूछ लेते हैं, खामखा गिर्बाइं धीना कर दिया आपसे। और हुजूर आप, आप जानना चाहते हैं नहीं यह शाही ठेका मुझे क्यों मिला। मैं बताता हूँ, यह शाही ठेका मुझे मिला क्योंकि मैं इसके काबिल हूँ। मैंने बनाया है, कभी उसमें गुसल करके देखिये, दिल बाग बाग हो जाएगा। अली, तुमने वाकई जिन्दगी में अगर कुछ बनाया है ना, तो वो लोगों को बेखूफ बनाया है। तुमारे इसी आला हुनर की तारीफ करने के लिए खास तोर पर हाजर हुए हैं, हमारे दोस्त अस्मान। शहजादी के शामियाने का ठेका तुम अली भाबा को दोगे। कौन है हुजूर, इनको कहने कभी देखा ही नी, कौन है अब? कहो तो याद ताजा करवा दें हैं। हुजूर, वैसे तो हम असानी से दरते नहीं हैं। लेकिन उस दिन जब हम लशकरी शामियाने में खापी रहे थे, तब हमने बहुत सारे गोडों के दोड़ने की आवाज सुनी। खौफनाक आवाजे थी हुजूर। अब देखा, चालिस काले गोडों पर चोट हमारी ओर आ रहे थे। लेकिन हम तब भी डरे नहीं थे हुजूर। असानी से नहीं डरते हैं। भख दीजिए हुजूर। लेकिन हुजूर, इसने हमें डराने की नाकाम कोशिश की थे। यही था हुजूर। यही था। इसने अपना चेहरा नकाब के पीछे चुपाया था और अपने आपको इमलिस बता रहा था। कुछ भी, कुछ भी हुजूर। अभी आपने कहा जिसने आपको डराने की नाकाम्याब कोशिश की थी, वो चेहरे पे नकाब पहन के आया था। अगर उसने नकाब पहना था तो आपको कैसे पता के वो मै था। यह तुम्हारा खास दोस्त उस दिन वहाँ गडरिया बनकर घूम रहा था। सब के सामने इबलीश ने इसको मार दिया था। फिर आप जिन्दा होकर यहां टहलने आया है क्या। अरे क्या बकवाद है। जिस दिन की आप बात करें उस दिन तो मैं परवाज में था ही नहीं। जिसने कहा है सही कहा है कि जूट बोलने के लिए अक्ल चाहिए होती है। पहली बात तो यह दोस्की एक काम किस दिन को हुआ यह नहोंने बताय नहीं तो आपको कैसे बता चले। और दूसरी बात अगर आप कहते हैं कि आप उस दिन परवाज में थे तब भी हम माल लेते हैं। अब परवाज में थे ही नहीं तो कहा थै। गठरिया बने गुम रहत है। और हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि उस दिन इबलीज बने यही गुम रहत है। क्योंकि वो इबलीज, चालिश चोरों का सरकना। मरने के बाद कबर से निकल कर, चालिस चोरों को कबर से निकाल कर, एक तालिस घोडों के साथ ये कहने आया था कि शामियानिय का ठेका अली बाबा को मिला, इससे बहतर उनके पास और कोई वज़ नही थी कबर से बाहर निकलने के कमाल करते हैं आप ये लग जूट मूट के बाते बना कर क्यों वसा रहे बाबा को, फिकर मत कर को जैस, अब ही देखना कि कैसे मूट और जवाब देंगे बाबाए ने हरे हुजूर कुछबी, अब ये चालिस चोरों का सरगना हमारी सिफारिश क्यों करेगा, हमें क्या पता? क्या पता मुरीद रहा ओ, मूत जुड今विकर हमारे हमाम का नहाने आये हो कभी हमें क्या पता हुजूर चुप एक ढम चुप चुप एक ढम चुप अब एक लफ्स भी बद निकालना अपने मूँ से जरा भी शरम नहीं आती ना तुझे इसकतर जूट बोलते हुए सबसे सर जुख जाता है मेरा यह सोच कर भी कि तेरा नाम मेरे नाम के साथ जुड़ा हुआ है काश तू पैदाई नो हो यह जिल्लत बरदाशने हे गणने पड़ती मुझे जै अली अली क्या हो गया ए तुमें अरे तुम्हारे अब्बू अला उन्हें जन्हत नसीब करे जादुर मुस्तिफ़ा की बड़े ऐसान है काबूल पर जिन चालीस चौरों को उन्हें ने और जानने जहांने वहारत करता उन्हीं चालीस चोरों को फिर से जंदा करके तुम लोगों में देशत पहला रहे हो खौफ पैदा कर रहे हो लोगों में आज तुम्हारे अबू जहां भी होंगे जहां से तुम्हें देख रहे होंगे किस कदर पशेमा और शर्मिंदा हो रहे होंगे हाँ देखो ना कालिक पूद्दी उनके चेहरे पर सिया कर दिया उनके चेहरे को क्या कर रहे हो अली तू खेर अवाम में हम यहां मैलान करते हैं कि अली की इस हरकत की वज़े से शहजादी के शामियाना बनाने का ठेका फिर से खोला जाए और इस से और इस से उठेका वापस लिए जाए जाए उठेका वापस लिए जाए और ये हमारा हुकम है पहले शाही सडक से निकालेगे और अल्ला ने चाहो तो मामूली गली के आप पूरे परवाज से निकाले जाओगे उस इन कहा था ना आपने यही खड़े हो के सीना चोड़ा करके शाही सडक में दाकिलोंगे अब अपनी गली में भी सर जुगा के चलना बड़ेगा किसमत क्या करें बड़ी बद्तमेज चीज है बहुत तरह सारा हमें आप पर और आपके भूके बच्चों पर काश की हम कुछ कर सकते हैं पर मजबूरी है हम कुछ करना ही नहीं चाहता है बाबाबा नहीं पर और आपके बाबाबा तुम रुप चलो मैं आथ हूँ डाबाबाहु तट चले और तुम लुक चलो मैं हाथ हूँ दिन बदरनेवाने हमारे इवाश एजादी कर शामियाना बन जाए उसकी बाचुन दिनारी में लेखिए उससे हम गुड्रियस का बहतरी नाज कराएंगे पर एक एक करके तुम सब बच्चों के खौप पुरे करेगा दुवारा बाबा बस करके बाद समझ चाओगा अली की इस हरकत की वज़े से उठी का पॉपस लेगिया चाहे तुम लोग अरे कुछ नहीं हो गच्रा चलाया ता आख में तुम लोग इदे इसनों परिशरन की निगए ओप यह जो कुछ भी होग यह सब मेरे दिमाग का यह मेरे दिमाग की चलागी थी है जैसा मैने छाहता था ता जब कुछ बैसा ही हो रहा है अब देखना तुम, तुम देखना, बहुत जल्दा मारे पास, बहुत सारी दिनारी होगी बाबा, हमें दिनार नहीं चाहिए, हमें बसा हस्ते वे चीए, सच्ची की हस्ते वे, ऐसे जूट-पूट नहीं हाँ बाबा, तारीक गव है, आसतक ना कोई दिनार से खेल पाये, और नहीं गपफे रड़ा पाये खेलने के लिए और गपफे रड़ाने के लिए चाहिए टेजियो ते दोस्त, और बाबा, जो कि अमारे पास पहले से ही है हाँ बाबा, हमने भी सोचा बाद में कियो मैं क्यों चाहिए मुवालिम क्यों कुछ भी सिखना है, आके बाबा से ही सिख लो बिल्कुल चाहिए, अब जादे दिनार होईगे तो उनको समालने की मशकत कोई चोरी कर लेगा तो, चोरों का कोई भरोसा है आजकर और वैसे भी, हम सब जैसे भी है, बिल्कुल मज़े में है बाबा, हम जानते हैं आप जो करते हैं हमारे लिए करते हैं लेकिन यह नहीं सुचते कि अगर तकलीफ आपको होगी तो दर्थ हमें भी तो होगा ना हमें कुछ ने चाहिए हमें बस आपके चहरे पर मुस्कान चाहिए हम लोग सब कुछ सह सकते क्योंकि जब तक हम सब साथ हैं करते हैं चाहे पूरी काहिनाथ से लड़ना पड़े, तुम बच्चों के सारे खाब पूरे करके रहूंगा मैं, हार नहीं मानूंगा झाल झाल